नमश्कार दोस्तों, हमारी चैनल पर स्वास्त से चुड़ी सारी ज़ानकारियां एक्सपर्ट्स और फैदों की राय से दीच जाती है तो दोस्तों हमारी चैनल को लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तो आज की समय में सेल्फोन हम सभी के लाइफ की सबसे बड़ी जरूरतों में सी एक बन चुका है सेल्फोन हमारे कई काम को आसान बनाता है लेकिन अगर आप इसका बहुत सादा इस्तेमाल करते हैं हर समय सेल्फोन साथ लेकर चलते हैं तो आज से सावधान हो जाएए क्योंकि ये आपके स्वास्त के लिए हानी कारक हो सकता है कैसे हानी कारक होता है इससे कैसे बचा जा सकता है जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए दोस्तों मुबाइल फोन से निकलने वाला विकीरन आपकी सेहत को ही नहीं ये आपको कई तरह की गंभीर बिमारियों का शिकार बना सकता है अधिकतर लोगों की ऐसी आदत होती है कि वे रात में सूती समय भी सेल फोन को बगल में रख कर सूती हैं और इससे निकलने वाला विकीरन आपके सेहत के साथ ही साथ आपके मस्तिस्क पर भी बुरा प्रभाव डालता है तो दूस्तों कभी भी रात को सेल फोन अपने बगल में रख कर ना सूएं इससे कहीं थोड़ा दूर रख कर सूएं इसके अलावा कई लोग अपना सेल फोन बेल्ट के पास बने पॉकेट में रखते हैं इससे निकलने वाली इलेक्ट्रो मैगनेटिक विकीरनों की वज़ स ये आपके हडियों के लिए हानिकारक होता है और आपके हडियों में मौजूद मिनरल लिक्विट को भी कि समाप्त करने में मददगार होता है तो कभी भी अपने सेल फोन को अपने पॉकेट में ना रखें इसे किसी दूसरे बैग में या किसी और चीज में रखा करें हाल ही में हुए WHO World Health Organization की सूध में यी बात सामनी आई है कि अत्याधिक सेलफोन का इस्तिमाल करने से मस्तिक्स के कैंसर का खत्रा भी चार गुना बढ़ चाता है सेलफोन से निकलने वाले विकिरनों के चलते ब्रेन में ट्यूमर हो सकता है ये विकिरन आपके डियेने को भी छतिक रस्त कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको मानसिक रोग भी होनी का डर रहता है आजकल बहुत तीज रफतार से पढ़ने वाली तनाव और और साथ का भी एक मुखी कारण सेलफोन से निकलने वाले रेडियेशन की खतरनाक प्रभाव हैं इसके अलावा अत्याधिक सेलफोन उप्योग करने से कैंसर, हृदर रोग, डाइबिटीस जैसी कंभीर बीमारियां होनी का डर रहता है तो दोस्तो ये तो थे नुकसान, अब मैं बताने जा रही हूँ कि क्या कुछ करके आप इसके नुकसान से बच सकते हैं, तो वीडियो को देखते रहें दोस्तो जब भी आप मोबाइल से बात करें, तो इयरफोन लगा कर ही बात करें, ऐसे सीधे इसका उप्योग ना करें जादा कोशिश करें की सेलफोन को अपने कान के पास ना लगाएं, स्पीकर आउन करके दूर से ही बात करें सेलफोन में कुछ भी देखें, तो 25 सेंटीमीटर दूर रख कर देखें, इससे आपकी आखें खराब नहीं होगी और इससे निकलने वाले विकिरन का प्रभाव भी कम होगा सेलफोन से निकलने वाले विकिरन हमारी तवचा को भी खराब करता है एक दिन में दो से तीन घंटे से ज़ादा सेलफोन का उप्योग ना करें तो दोस्तों ये थी कुछ बातें जिनको ध्यान में रख कर आप सेलफोन से होनी वाले दुस प्रभाव से बच सकते हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोट करूँ तो आपको तुरंट जानकारी मिल जाए तब तक के लिए बाई टेक केर मिलते हैं अगले वीडियो में